yono sbi से atm का पिन बनाने के लिए सबसे पहले आप yono sbi को ओपन कर लेंगे। योनो ऐप्स ओपन होने के बाद जो आप yono sbi में यूजर नेम और पासवर्ड देते हैं उसी को इस्तेमाल करके आज हम sbi atm card का पिन बनाने वाले हैं। इस पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जो yono sbi का यूज़र नेम है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे, जो yono sbi का पासवर्ड है वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस वाले बॉक्स में इंटर कर देंगे। इसके बाद लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे इंटर करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है। तो ओटीपी इंटर करने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको एक थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ई सर्विस का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद इस पेज को आप ऊपर करेंगे। ऊपर करने के बाद ऊपर में देखिए atm कार्ड सर्विस का नाम का एक ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर से इस पेज को आप ऊपर करेंगे और ऊपर करने के बाद यहीं पे आपको ऑप्शन मिलेगा atm कार्ड का पिन बनाने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं atm pin generate, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद फिर से आप इस पेज को ऊपर करेंगे और यहाँ पे आपसे पूछा जाता है आप ओटीपी के द्वारा बनाना चाहते हैं पिन या यूजिंग प्रोफाइल पासवर्ड के द्वारा। तो सबसे बेस्ट है वन टाइम पासवर्ड यानी कि ओटीपी के द्वारा। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद इस पेज को आपको ऊपर करना है, तो जो भी आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी आ जाएगा, उसी ओटीपी को यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। इसके बाद आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे तो यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर आ जाएगा। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। फिर से आप इस पेज को थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो यहाँ पे आपका ATM card number, ATM card की डिटेल्स तो यहाँ पे आ जाएगा। तो इस पे आपको क्लिक कर देना है इस वाले बॉक्स पे। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कहा जा रहा है अगर आप SBI ATM का पिन बनाना चाहते हैं तो पहले दो डिजिट आपको सेट करना पड़ेगा। दो डिजिट SBI खुद आपको मैसेज करेगा। टोटल मिला के हो जाते हैं चार। इसके बाद आपका परमानेंट pin generate हो जाएगा, आपको चेंज करने की कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ेगा। तो चलिए अपने मन से कोई भी दो डिजिट यानी कि दो अंक यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं दो डिजिट फोर फोर। आप अपने मन से कोई और भी अंक सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद एक और नया पेज खुलेगा। SBI के तरफ से दो अंक जो है आपके मैसेज में सेंड कर दिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज भी आ चुका है। तो यहाँ पे फाइव फोर है अंक। तो यहाँ पे दो आपने बनाया है, दो SBI ने खुद आपके मैसेज में भेजा है। टोटल मिला के चार हो जाते हैं। तो ये आपके परमानेंट पिन बन जाते हैं। तो यहाँ पे एसएमएस हम ओपन कर लेंगे। तो जैसा कि हम आपको मैसेज में भी एक बार दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं SBI खुद यहाँ पे दो अंक का यहाँ पे पिन भेजा है। अब आपको यहाँ पे कैसे इंटर करना है वो एक बार देख लीजिए। तो जो सबसे पहले दो अंक का आपने एटीएम का पिन बनाया था वो यहाँ पे दो अंक का एटीएम का पिन इंटर करेंगे। इसके बाद जो मैसेज में आया है दो अंक, उसके बाद फिर यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपका एटीएम कार्ड का पिन सक्सेसफुली जनरेट हो जाएगा। एटीएम कार्ड का पिन सफलतापूर्वक बन जाएगा। तो यहाँ पे ये आपका परमानेंट पिन हो गया, इसे आपको चेंज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट आप एटीएम में जाके इस पिन की मदद से आप एटीएम से विड्रॉल कर सकते हैं, एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं। तो इस तरह से योनो के यूजर नेम और पासवर्ड की मदद से आप इस तरह से एटीएम का पिन बना सकते हैं। और यहाँ पे आप एटीएम का नया भी कार्ड आया है तो आप इसी प्रोसेस से आप बना सकते हैं।